स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel में। जैसा कि दोस्तों आपको पता होगा अभी कुछ टाइम पहले रिचार्ज के यहाँ पर दाम बढ़ चुके हैं। जैसा कि दोस्तों अगर आप Jio यूज करते हैं, वीआई चलाते हैं, उसी के साथ में आप एयरटेल चलाते हैं, तो आपको पता होगा कि इन सभी कंपनियों की सिमों में रिचार्ज के दाम बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं। हर रिचार्ज पर आपको साठ रुपये एक्स्ट्रा पे करने पड़ेंगे। तो दोस्तों इसी के चलते इन सारी कंपनियों में जो जो सिम यूज करते हैं वो अपनी सिम को यहाँ पर BSNL में port कराना चाहते हैं, क्योंकि BSNL में बहुत ही कम पैसों में रिचार्ज होता है। तो जो जो लोग भाई अपनी इन सारी सिमों को BSNL में port कराना चाहते हैं एंड वो पता करना चाहते हैं कि भाई मेरे क्षेत्र में BSNL की नेटवर्क आएंगे या नहीं, क्या इसकी नेटवर्क एरिया यहाँ पर कनेक्ट करेगी या नहीं, तो भाई आज की इस वीडियो को आपको फुल वॉच करना है। मैं आपको बताऊंगा अभी जहां पर आप हैं वहां पर आपके BSNL के नेटवर्क मिलेंगे, आपका इंटरनेट चलेगा, ठीक से बात होगी या नहीं। तो इसके लिए दोस्तों आपको वीडियो को लाइक कर देना है एंड नेटवर्क एरिया पता करने के लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, आपको आना है अपने गूगल के अंदर। गूगल के अंदर दोस्तों आने के बाद यहाँ पर आपको एक यहाँ पर टाइप करना है जिसका नाम यहाँ पर देख सकते हैं स्क्रीन पर आप एन पी ई आर एफ, उसके बाद आपको BSNL लिख देना है। आपको ध्यान रखना है N P E R F B S N L. उसके बाद आपको कर देना है सर्च। सर्च करने के बाद दोस्तों आपके सामने इस टाइप से आपको फर्स्ट नंबर की एक वेबसाइट देखने को मिल जाएगी। सो आपको दोस्तों इसी वाली वेबसाइट पर, इसी वाली लिंक पर आपको करना है क्लिक। तो चलिए दोस्तों मैं इस पर कर लेता हूँ क्लिक। क्लिक करने के बाद आपका जो भी पासवर्ड वगैरह डला है आपको वो डाल देना है, क्योंकि डायरेक्ट हम क्रोम के अंदर ओपन हो जाएंगे। आपके सामने इस टाइप का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपको देख लेना है, आपको यहाँ पर अपनी कंट्री ऑटोमेटिकली आ जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको BSNL मोबाइल को सिलेक्ट कर लेना है। BSNL मोबाइल को सिलेक्ट करने के बाद अब आपके सामने इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा। आपको यहाँ पर करना है, आपको यहाँ पर अपनी कंट्री को डाल देना है। सर्च here पर जो भी आपकी कंट्री है, जहाँ का भी आप एरिया चेक करना चाहते हो वो कंट्री आपको डालना है। तो चलिए मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने डाला है, आपको थोड़ा सा वेट करना है, यहाँ पर आपको कनेक्ट कर देना है। सर्च करने के बाद अब आपको देखना है यहाँ पर दोस्तों थोड़ा सा लोड होगा, आपके सामने इस टाइप से आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों पहले तो आपको जूम करना है, जो भी कंट्री आपने डाली है वो कंट्री यहाँ पर आपको देख लेनी है कहाँ पर है। आप जैसे अपनी उस कंट्री पर आ जाओगे, जैसे कि मैंने डाला था यहाँ पर दमोही, ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों आपको दमोही भी देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर सारी कंट्री आपको देखने को मिल जाएगी। तो आपको इतना ध्यान रखना है, जिस भी कंट्री का आपने नाम डाला है उस कंट्री के आसपास अगर इस टाइप से आपको भगवा रंग की यहाँ पर बिंदु देखने को मिल रही है, जो कि भगवा रंग फोर जी को दर्शित करता है कि आप फोर जी सिम का यूज कर रहे हैं, तो जो भी यहाँ पर भगवा रंग की इस टाइप से आपको डॉट देखने को मिल रही है, अगर आपकी कंट्री के पास में ये वाली डॉट है तो इसका मतलब है यहाँ पर इसका नेटवर्क अच्छा है, यहाँ पर इसका कवरेज अच्छा है। अगर आपकी कंट्री के आसपास यहाँ पर बिल्कुल भी भगवा रंग की कोई भी डॉट नहीं है तो इसका मतलब है आपके आसपास नेटवर्क बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। तो I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा जो भी मैंने आपको बताया। आप इसकी मदद से भाई आप समझ जाओगे आपको port करानी चाहिए या नहीं करानी चाहिए। तो वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिए।